ABPS NEWS.
नमस्कार, आप देख रहे हैं ABPS NEWS. मैं शिल्पी त्रिपाठी एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ हमारे खास कार्यक्रम विधायक जी चले गांव की ओर में। आज हमारे साथ हैं जनपद भदोही से भाजपा विधायक दीनानाथ भास्कर जी, जो कि अपने क्षेत्र से तीन बार विधायक रह चुके हैं और बीस हजार वोटों से जीते हैं। आइए उनसे बात करते हैं गांव के विकास को लेकर। विधायक जी, आपको बहुत बहुत स्वागत है हमारे कार्यक्रम में।
हाँ, धन्यवाद।
विधायक जी, ये बताइए कि जो हमारे गांव की जो जनता है, जो गांव के लोग हैं, किसान हैं, वो हमारे देश को उन्नत बनाने में क्या योगदान दे सकते हैं?
हमारा भारतवर्ष किसान बाहुल्य देश है और 80 परसेंट आबादी के लोग किसान पर आश्रित रहते हैं, किसानी पर आश्रित रहते हैं और किसान अगर नहीं है तो देश नहीं है। इसलिए हमारी सरकार, हमारे प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी ने यह घोषणा किया है कि हम जो है आ, किसी भी हाल में आने वाले 2019 तक किसानों की आमदनी को हम दोगुना करेंगे। तो इसलिए किसान हमको अनाज देता है और सभी लोगों को रोटी खाने की ज़रूरत होती है और कल कारखानों से रोटी नहीं खाया जा सकता है, बल्कि किसानी से ही रोटी खाया जा सकता है।
विधायक जी, जैसे आपने कहा कि 2019 तक किसानों को आय जो है वो दुगनी की जाएगी, लेकिन तब तक क्या किसान ऐसे ही रहेगा?
नहीं, किसानों के लिए योजनाएं चल रही हैं।
कौन कौन सी योजनाएं चल रही हैं?
सबसे पहले हम किसान को आ, बीज जो है मुफ्त दे रहे हैं और नीम कोटेड यूरिया दे रहे हैं, कीटनाशक दवा दे रहे हैं, नहरों में हम तेल तक पानी पहुंचा रहे हैं, गांव में गांव में जो है हम बिजली पहुंचा रहे हैं अट्ठारह घंटा और साथ ही साथ आ, हम सभी लोग जो है तत्पर हैं कि किसान आ, का जो है ज़मीन का खेत का बीमा कराया जाए और अगर उनका फसल नुकसान होती है तो उनको जो है हम बीमा देते हैं, उनके फसल का नुकसान की भरपाई करते हैं। हमने धान को साढ़े पंद्रह रुपया किलो में ख़रीदा है। हमसे पहले किसी भी सरकार ने साढ़े पंद्रह रुपया किलो धान नहीं खरीदा था। अभी साढ़े सत्रह रुपया किलो गेहूं का मूल्य का निर्धारण किया गया है। हमारे मुख्यमंत्री आदरणीय योगी जी ने घोषित किया है दाम, तो साढ़े सत्रह रुपया किलो हम गेहूं का दाम दे रहे हैं। पिछले जो गेहूं का दाम रहा है अभी तक मार्केट में चौदह रुपया से ज़्यादा नहीं गया है। आ किसान को हम साढ़े सत्रह रुपया दे रहे हैं। और गांव का जो नलकूप है, प्राइवेट हो या गवर्नमेंट का हो, वो हम दुरुस्त रखे हुए हैं।
तो हम नहीं समझते हैं किसानों से संबंधित जितनी भी समस्याएं हैं तो वह जो है बिल्कुल हम सभी लोग जो है तत्पर हैं कि किसान का कहीं से भी घाटा नहीं होना चाहिए। आ, किसानों का जो आ, लागत का है उसका मूल्य मिलना चाहिए।
जैसे कि आपने कहा कि ये सारी योजनाएं जो किसान के लिए चलाई जा रही हैं, ठीक है, लेकिन फिर भी जो किसान है वो बहुत बहुत निराश हताश होकर वो आत्महत्याएं कर रहे हैं, इसका कारण क्या है?
उत्तर प्रदेश में इस तरह की समस्या नहीं है और अभी हम लोगों ने किसानों का एक लाख का जो है कर्जा जो है माफ़ किया है। जो भी किसान सहकारी समितियों के ज़रिए या बैंकों के ज़रिए जो लोन लिए थे खेती के लिए एक लाख तक का, उसका भरपाई किया गया है। आ, कुल जो है सत्तावन हजार करोड़ रुपया जो है उत्तर प्रदेश सरकार ने किसानों का माफ़ किया है। और उत्तर प्रदेश में इस तरह की कोई घटना भी सामने नहीं आई है कि इससे यह कहा जाए कि हमारे प्रदेश में सरकार आ, कहीं से दुखी है।
जैसे कि आपने कहा कि किसानों का कर्जा इतना माफ़ हुआ है जो, लेकिन जो किसान हैं जिनका कर्जा माफ़ हो चुका है वो आज भी उसी बोझ से दबे हुए हैं कि उन, उनके पे आधा ही कर्जा तो माफ़ हुआ है ना, आधे से ज़्यादा तो नहीं माफ़ हुआ है।
एक लाख तक के एक लाख तक के जो किसान लोन लिए थे खेती के लिए वो माफ हुआ है।
वही विधायक जी, विधायक जी मैं वही बता रही हूँ कि जो माफ़ है वो आज भी, लेकिन कर्जे से तो वो दबे हैं ना। अगर किसान, जो किसान है उनकी जो फसल का मूल्य था अगर वही उनको दे दिया जाता तो ये ज़्यादा सही नहीं रहता।
हम हम एक लाख जो सीमांत किसान है, जो बीज का किसान है, तो बीज का किसान जो है और गरीब जो किसान है, छोटा किसान है, तो उसका एक लाख का कर्जा माफ किए हैं और साथ में हम उनको तो लागत दे ही रहे हैं। हमारे प्रदेश में इस तरह की समस्याएं नहीं है कि कोई जो है आ, किसान आ, भूख से मरे, कोई गरीब, या कोई किसान आ, जो है कर्जा से आत्महत्या किया हो, इस तरह की आ, पर आ, कोई शिकायत उत्तर प्रदेश में नहीं आई है। और हम लोग भी किसान के घर के हैं, किसान के बेटे हैं, हम लोगों के यहाँ भी खेती होती है। तो जो छोटी छोटी समस्याएं रही है उसका निदान हमारे उत्तर प्रदेश की सरकार माननीय माननीय योगी जी ने किया है।
विधायक जी, जो गांव के स्कूलों की जो हालत है इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
नहीं, प्राथमिक विद्यालय को हाईटेक बनाने की कोशिश हमारी सरकार कर रही है आ, और आ, जो है हर ब्लॉक में पाँच पाँच हर ब्लॉक में पाँच पाँच जो है विद्यालय जो है हाईटेक बनाया जा रहा है और हर जगह बाथरूम की सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। साथ साथ में आ, टीचरों की पोस्टिंग हो रही है।
टीचरों की पोस्टिंग की जो बात आप कह रहे हैं ये कब तक हो जाएगी?
सरकार ने अभी घोषणा किया है, अभी कल ही जो एक साल पूरा हुआ है उसमें सरकार ने बहुत जल्दी वैकेंसी निकालने का आदेश अपने अधिकारियों को दे दिया है।
और हम जो है बैग दे रहे हैं, हम जो है ड्रेस दे रहे हैं, हम किताब दे रहे हैं, हम भोजन दे रहे हैं, हम जूता दे रहे हैं, हम सूटर दे रहे हैं और एम आई तक के लड़कियों की शिक्षा मुफ्त किया गया है, लड़कों का इंटर तक की शिक्षा मुफ्त किया गया है और नकल को रोका गया है। तो जो प्राथमिक विद्यालय से लेकर के और इंटरमीडिएट तक के जितने भी कॉलेजेज हैं, तो अभी तो हम नकल रोके हैं। अब हम जो है जो टीचर है उनके ऊपर जो है कैमरा के जरिए, सीसीटीवी कैमरा के जरिए निगरानी रखेंगे कि वो बच्चों को पढ़ा रहे हैं या नहीं पढ़ा रहे हैं।
जी विधायक जी विधायक जी जैसे कि और बात करें कि अस्पतालों की तो गांव के जो अस्पताल हैं उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
देखिए, हमारे यहाँ जो है हर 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 जो है जिला अस्पताल में सीटी स्कैन की व्यवस्था जो है सरकार करने जा रही है, साथ साथ में एमआरआई की व्यवस्था करने जा रही है और उसके बाद किडनी जो है का जो है जांच के लिए उसकी मशीन अलग लगाने जा रही है। तो जिला स्तर पर जितनी व्यवस्थाएं दिया जा सकता उतना हम लोग दे रहे हैं। अभी हमारे जनपद में ही और अब मेरे ही विधानसभा में ट्रामा सेंटर जो है औराई में बन रहा है, क्योंकि हाईवे पर मेरी विधानसभा है तो दुर्घटनाएं भी ज़्यादा होती हैं, तो जहां ज़रूरत है वहां पर जो है ट्रामा सेंटर भी बनाया जा रहा है और हम लोगों ने बहुत ज़्यादा सुधारा है। और जो शॉर्टेज है डॉक्टर लोगों की, वो हम संविदा पर हमारी सरकार रखने जा रही है,
संविदा पर।
संविदा पर रखने जा रही है।
तो ये जो डॉक्टरों की जो कमी है अस्पतालों में, ये कब कितनी कितने समय तक हो जाएगी? ये तो बहुत टाइम से, से लोग बता रहे हैं कि रखे जा रहे हैं,
नहीं, हम संविदा पर रखे भी हैं और रखने की प्रक्रिया भी शुरू हो गई है। मैं नहीं समझता हूँ, हमारी सरकार का टारगेट है कि दो महीने के अंदर जो है जो डॉक्टरों की कमी है उसको हम पूरा कर देंगे। जब तक नई वैकेंसी नहीं आ जाती है लोक सेवा आयोग के जरिए, तब तक हम संविदा पर काम चलाएंगे।
मतलब दो महीने के अंदर हो जाएगा।
हो जाएगा, हो जाएगा।
जैसे आपने स्कूल बात की स्कूलों की, ये तो स्कूलों की बात हो गई। यहाँ तक कि जो जो गोरखपुर में यूनिवर्सिटी है, विश्वविद्यालय, उसकी बात करें तो वहाँ के छात्रों का ये कहना है कि वहाँ के जो शौचालय वगैरह हैं, टॉयलेट हैं, उनमें साफ सफाई नहीं है, बहुत गंदगी, पानी की बहुत किल्लत है।
देखिए, गोरखपुर के माननीय मुख्यमंत्री जी हैं, वहाँ के बारे में मैं नहीं कुछ कह सकता हूँ, लेकिन ये ज़रूर है कि अगर इस तरह की कहीं से कोई शिकायत अगर आ रही है तो हमारी सरकार जो है उस पर तुरंत का तुरंत फौरन कदम उठा रही है।
वही तो हम आपसे विधायक जी कहना चाह रहे कि जिस जगह से माननीय मुख्यमंत्री जी पांच बार सांसद रह चुके हैं, उस गांव की हालत अगर ऐसी है तो और गांव की बात क्या करेंगे?
नहीं, हम आपने कहा बात को और इसको आ, हम समझते हैं कि माननीय मुख्यमंत्री जी भी नोटिस में लेंगे और हम भी नोटिस में लेंगे। जो हमसे बन सकता है आ, आ, ये शिकायत जो है ऊपर पहुंचाने की हम पहुंचाएंगे और उस शिकायत को दूर किया जाएगा।
और ये जो सरकार बनने के टाइम पे ये वादा, ये कहा गया था कि जो हमारा प्रदेश है वो गड्ढा मुक्त होगा, लेकिन आज भी बहुत सारे ऐसे सर्वे के बाद पता चला इससे गांव हैं जहाँ पे गड्ढे हैं, बारिश के टाइम पे वहाँ पानी भर जाता है।
सपा वाले इतना गड्ढा कर दिए थे <laughs> कि उसको जो है हम लोग पूरा कर रहे हैं। और आ, आ, हम समझते हैं कि जितने प्रमुख मार्ग हैं वो गड्ढा मुक्त किए गए हैं। अगर कहीं इस तरह की शिकायत रह गई है तो उसे पूरा किया जा रहा है, पूरा कर दिया जाएगा।
जो ये बिजली वाली जो आपने बात कही कि 18 घंटे गांव में बिजली दी जा रही है, लेकिन कुछ प्रदेश ऐसे हैं जहाँ पे बिजली फ्री दी जाती है, लेकिन उत्तर किसानों को बिजली फ्री दी जाती है, लेकिन उत्तर प्रदेश में ऐसा नहीं है। तो क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि उत्तर प्रदेश में जो किसान है जो बहुत ही गरीब हैं उनको बिजली फ्री दी जानी चाहिए?
देखिए, पिछले दिनों माननीय अखिलेश यादव जी ने 2017 के चुनाव में 2012 के 2012 के चुनाव में यह कहे थे कि हम जो है किसानों को फ्री कनेक्शन देंगे और मुफ्त बिजली देंगे, फ्री कनेक्शन देंगे, मुफ्त कनेक्शन देंगे। लेकिन न उन्होंने फ्री कनेक्शन दिया न मुफ्त कनेक्शन दिया। और हमने जो है ये कहा, और 18 घंटा उन्होंने कहा था लाइन देने के लिए, 18 घंटा नहीं 4 घंटा भी लाइन नहीं मिल पाती थी। किसान परेशान था, लोग मोबाइल भी अपना चार्ज नहीं कर पा रहे थे। लेकिन आ, और उनके समय में केवल जो उनके परिवार के बड़े नेता है, जो जिन जिलों से लोकसभा के चुनाव लड़ते थे या विधानसभा के चुनाव लड़ते थे, उस जिले में ही 24 घंटा लाइन मिलती थी। लेकिन हम लोगों ने उस परंपरा को ख़त्म कर दिया और यह निर्धारित किया कि जिला मुख्यालय को 24 घंटा, तहसील मुख्यालय को 20 घंटा और गांव को 18 घंटा हम बिजली देंगे। और आप देख रहे होंगे कि किसान हमारे 18 घंटा बिजली देने से संतुष्ट है और किसी प्रकार की कहीं से कोई शिकायत नहीं मिल रही है।
विधायक जी, बात तो आपसे ठीक, जो आपने कहा वो ठीक है, लेकिन मैं मेरा मुद्दा ये, मेरी बात ये है कि अदर प्रदेशों में किसानों को बिजली फ्री दी जा रही है, लेकिन उत्तर प्रदेश में ऐसा नहीं है। तो क्या वहाँ के किसान और यहाँ के किसान में कोई फ़र्क है?
नहीं, अभी तो हम लोगों को कहीं से ये जानकारी नहीं है कि किसानों को फ्री आ, आ,
एमपी में एमपी में किसानों को बिजली फ्री दी जा रही है।
हाँ, तो हम लोग भी इस पर विचार करेंगे आने वाले दिनों में और निश्चित रूप से इस पर आने वाले दिनों में विचार किया जाना चाहिए। और आपका अच्छा प्रश्न है और उससे मैं सहमत हूँ, लेकिन आर्थिक व्यवस्था को ध्यान में रखते हुए, प्रदेश की अर्थव्यवस्था को ध्यान में रखते हुए अभी काम किया जा रहा है, आगे चलकर इस पर भी विचार किया जा सकता है।
जी विधायक जी, जैसे अगर रोजगार की बात करें तो रोजगार सरकार बनने के टाइम पे ये कहा गया था कि हर युवा को नौकरी दी जाएगी, रोजगार दिया जाएगा, लेकिन आज भी रोजगार कहीं नहीं है।
हम
रोजगार ऐसे इतना बड़ा मुद्दा कैसे बना कि
हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी ने 20 लाख लोगों को चार साल में रोजगार देने के लिए घोषणा किया है कल, और जो भी वैकेंसियाँ थी इतना ज़्यादा उसमें करप्शन हो गया था कि सब माननीय उच्च न्यायालय में या सर्वोच्च न्यायालय में विचाराधीन रही है, उससे बाहर निकालने की हमारी सरकार कोशिश कर रही है और उसका अल्टरनेट ढूंढ रही है कि कैसे हम वैकेंसी को निकालें। और आप लोगों ने अखबारों में भी छापा है कि किस विभाग में कितनी वैकेंसियां खाली है जिसे भरा जाना है। और अभी विद्युत चयन आयोग का जो चेयरमैन का पद था वो भी कल भरा गया है। और जितनी भी वैकेंसियां भरना है सभी वैकेंसियों को भरने के लिए संबंधित कमीशन कमीशन को आदेश निर्गत कर दिए गए हैं। सभी वैकेंसियां निकल रही हैं और बेरोजगारी के लिए हम लोग तत्पर हैं कि नौजवान जो बेरोजगार हैं वो उचित जगह पर जहां उनकी सच क्षमता है उस जगह पर जॉब के लिए अप्लाई करें। और हमारी सरकार जो है दस पंद्रह दिन के अंदर सभी वैकेंसियां निकालने जा रही हैं, चाहे वो कमीशन हो या चाहे और कोई विभाग हो।
विधायक जी, जैसे हमने कहा कि चार लाख नौकरियां मिलेंगी, चार लाख नौकरियों की बात हुई है, तो ये किस किस विभाग में, ये कमिश चाहे कमिश्नर का हो चाहे कोई भी, जो कम पढ़े लिखे लोग हैं, जो जिनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो आगे पढ़ाई कर सकें या किसी ऊंचे स्तर की पढ़ाई कर सकें, तो ऐसे लोग क्या करेंगे? वो सिर्फ
नहीं, उसके लिए सरकार ने बहुत सारी योजनाएं चलाई हैं कि जो कम पढ़े लिखे लोग हैं तो वो लोग जो है कौशल विकास योजना के अंतर्गत जो है प्रशिक्षण लें और उनको सरकार जो है सस्ते दर पर जो है कर्ज मुहैया करा रही है, उनको प्रशिक्षण दे रही है और स्वयं स्वावलंबी बनने के लिए स्वयं जो है उनको कारोबार करने के लिए व्यवस्था दे रही है। तो उसके उसके माध्यम से हम बेरोजगारों को रोजगार उपलब्ध कराने की कोशिश कर रहे हैं।
जी विधायक जी, हमारे ग्रामीण जनता को आप कोई संदेश देना चाहेंगे?
आ, आने वाले दिनों में चाहे गरीब हो, चाहे नौजवान हो, चाहे दलित हो, चाहे पिछड़ा हो, चाहे अगड़ा हो, सभी विभाग, सभी समाज के लिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार, हमारे योगी जी की सरकार, उस मंत्रिमंडल में शामिल सभी मंत्रीगण तत्पर है कि उनके समस्याओं का निदान हम करें और इसके लिए हमारी सरकार प्रयास कर रही है और अभियान चला करके, विधानसभा खत्म होने के बाद अभियान चला करके इस दिशा में काम करेगी। और जो हमारे कार्यकर्ता हैं पार्टी के, तो उनका भी काम हो, जनता का भी काम हो और अधिकारी अपनी जिम्मेदारी को समझें, नेता अपनी जिम्मेदारी को समझें। निश्चित तौर से आने वाले दिनों में अगर कहीं हम लोगों की कमी रही है तो उसे दूर करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद विधायक जी आपका। तो ये तो थे जनपद भदोही से भाजपा विधायक दीनानाथ भास्कर जी, जिन्होंने हमसे बात की, गांव के विकास को लेके बताया, हमें गांव के विकास के बारे में बताया। आगे भी हम आपको अन्य जनप्रतिनिधियों से आपकी मुलाकात करवाते रहेंगे। तब तक के लिए शिल्पी को दीजिए इजाजत। नमस्कार।